जब ये ट्रांजिस्टर प्रवर्धक के रूप में काम कर रहा है तो हम देखते हैं कि जो निवेशी सिग्नल हम डाल रहे हैं वो प्रवर्धित होकर, एम्पलीफाई होकर बाहर मिल रही है। इसका मतलब हमने कम इनपुट दिया था पर आउटपुट का मान बढ़ गया है। तो इस कंडीशन में क्या होगा? लाभ होगा। तो इस प्रकार हम उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में ट्रांजिस्टर के विभिन्न प्रकार के लाभों को देखेंगे। सबसे पहला है धारा लाभ। हम जानते हैं कि निवेशी में भी धारा प्रवाहित हो रही है और निर्गत परिपथ में भी धारा प्रवाहित हो रही है। तो जब निर्गत परिपथ की धारा का अनुपात हम निवेशी परिपथ से लेते हैं तो ये कहलाता है धारा लाभ, क्योंकि यहाँ पर मान बढ़कर मिल रहा है, इसका मतलब यहाँ पर सिग्नल बढ़कर मतलब मिल रहा है, इसका मतलब जो निर्गत धारा है उसका मान अधिक होगा और निवेशी धारा का मान कम होगा। तो यही अनुपात हमको लेना है। और इस धारा लाभ को हम दर्शाते हैं दो तरीके से, एक होती है एसी धारा लाभ और दूसरी होती है डीसी धारा लाभ। एसी में हम परिवर्तन को कंसिडर करते हैं और डीसी में डायरेक्ट मान को कंसिडर करते हैं। तो एसी धारा लाभ का सूत्र देखें तो बीटा एसी बराबर निर्गत धारा में परिवर्तन अपॉन निवेशी धारा में परिवर्तन। और इसको कब हम नोट कर सकते हैं या कब हम ज्ञात कर सकते हैं? जब जो निर्गत वोल्टेज लगाया जा रहा है उसका मान नियत हो। तो हमको यहाँ पर VCE का मान नियत लेना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे डेल्टा IC, IC धारा संग्राहक में प्रवाहित हो रही है और IB धारा निवेशी के रूप में, निवेशी परिपथ में प्रवाहित हो रही है। तो हम लिखेंगे delta IC upon delta IB कब? जब VCE संग्राहक और उत्सर्जक वोल्टेज का मान नियत हो, यानी कि आउटपुट वोल्टेज का मान नियत हो। इसी प्रकार डीसी धारा लाभ को दर्शाएंगे बीटा डीसी से, और ये भी अनुपात होगी निर्गत धारा यानी आईसी निवेशी धारा यानी आईबी का, कब? जब यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज VCE का मान नियत हो। इसे हम धारा प्रवर्धन भी कहते हैं, क्योंकि धारा का मान बढ़ रहा है तो इसलिए धारा प्रवर्धन भी कहते हैं। अब नेक्स्ट है प्रतिरोध लाभ यानी कि रेजिस्टेंस गेन। यहाँ पर प्रवर्धन हो रहा है इसलिए हम लोग एम्पलीफिकेशन बोल सकते हैं और यहाँ पर हम ए चिन्ह से दर्शाते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे ए आर, आर हम प्रतिरोध के लिए लिखें, बराबर निर्गत प्रतिरोध अपॉन निवेशी प्रतिरोध, मतलब निर्गत परिपथ का प्रतिरोध अपॉन निवेशी परिपथ का प्रतिरोध, जिसको लिखेंगे आर ओ यानी कि R output upon R I यानी कि आर इनपुट.
अब नेक्स्ट इसी में है वोल्टेज लाभ, यानी कि वोल्टेज गेन। इसको हम दर्शाएँगे ए वी से। ये भी जो निर्गत परिपथ में वोल्टेज है उसका परिवर्तन और निवेशी परिपथ में जो वोल्टेज है उसके परिवर्तन का अनुपात होती है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग ए वी बराबर डेल्टा वी सी ई, क्योंकि आउटपुट में वी सी ई है और इनपुट में वी बी ई है, तो delta V B E. Output का प्रतिरोध आर ओ है, आउटपुट में बहने वाली धारा आई सी है। तो हम डेल्टा वी सी ई को लिखेंगे R O delta I C. वैसे ही इनपुट में प्रवाहित होने वाली धारा आई बी है और इनपुट परिपथ का प्रतिरोध I R आई है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे delta V B E equal to R I into delta I B. अब इसको, इस मान को हम इस समीकरण में रख देते हैं तो हमको मिलेगा ए वी बराबर R O delta I C upon R I delta I B. ये R O upon R I है, ये तो प्रतिरोध लाभ है, और ये delta I C upon delta I B है, ये ए सी धारा लाभ है, तो इसके जगह हम उनका मान रख देते हैं। तो वोल्टेज लाभ बराबर हो जाएगा प्रतिरोध लाभ इनटू ए सी धारा लाभ, यानी कि ए वी बराबर A R into beta A C. अब हम शक्ति लाभ देखते हैं। शक्ति लाभ का भी वही फॉर्मूला होगा, निर्गत परिपथ की शक्ति अपॉन निवेशी परिपथ की शक्ति। इन दोनों के शक्ति के मान को डालेंगे तो शक्ति लाभ प्राप्त होगा। या फिर हमारे पास फॉर्मूला होता है शक्ति का, P बराबर V into आई, तो यहाँ पे शक्ति लाभ बराबर लिखेंगे वोल्टेज लाभ इंटू धारा लाभ, तभी भी हमको सूत्र प्राप्त होगा। तो यहीं से शुरू करते हैं। शक्ति लाभ यानी कि ए पी बराबर वोल्टेज लाभ यानी कि ए वी इंटू धारा लाभ बी ए सी। अब हम जानते हैं ए वी बराबर अभी हमको प्राप्त हुआ है, वोल्टेज लाभ हम निकाल चुके हैं, ए वी के स्थान पर लिखेंगे A R into beta A C. तो फाइनली फॉर्मूला क्या मिल जाएगा शक्ति लाभ का, ए पी बराबर बीटा ए सी का स्क्वायर इंटू ए आर। शक्ति लाभ बराबर ए सी धारा लाभ का वर्ग इंटू प्रतिरोध लाभ।
इसी प्रकार हम ट्रांजिस्टर का प्रवर्धक के रूप में विभिन्न प्रकार के लाभ कॉमन बेस मोड में भी निकाल सकते हैं, पर कॉमन बेस मोड हमारे कोर्स में नहीं है। लेकिन कॉमन बेस मोड में जो धारा लाभ होती है और कॉमन एमीटर मोड में जो धारा लाभ होती है, इन दोनों का संबंध और इससे जुड़े क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। इसलिए मैं बहुत शॉर्टकट में ये बता दूं कि इसका परिपथ कैसा होता है और इसमें किस प्रकार लाभ होते हैं, तभी तो हम इन दोनों में संबंध देख पाएंगे। उभयनिष्ठ आधार विधा में पीएनपी और एनपीएन ट्रांजिस्टर का परिपथ ऐसा होता है। हम यहाँ पर भी निवेशी को यानी कि एमीटर बेस को फॉरवर्ड रखते हैं, फॉरवर्ड बायस में रखते हैं, कलेक्टर बेस को रिवर्स में रखते हैं। बाकी कार्यविधि तो हम इसकी पढ़ चुके हैं, पर यहाँ पर जो निवेशी सिग्नल दिया जाता है वो आईबी के थ्रू दिया जाता है। यहाँ पे जो निवेशी सिग्नल दिया जाता है ये वीईबी बैटरी के थ्रू दिया जाता है, जो कि बेस और एमिटर के बीच में जुड़ा हुआ है। और जो आउटपुट वोल्टेज है वो किस बैटरी में के थ्रू दिया जाता है, वो वीसीबी बैटरी के थ्रू दिया जाता है। और इस प्रकार यहाँ पर जो निवेशी धारा होती है वो आईई होती है और निर्गत धारा आईसी होती है। बाकी प्रतिरोध तो वैसे ही दर्शाते हैं, निवेशी परिपथ का प्रतिरोध आर आई से और निर्गत प्रति परिपथ का प्रतिरोध आर ओ से। तो जब भी, भी हम निर्गत और निवेशी की तुलना करेंगे तो यहाँ पर निर्गत तो सभी में, चाहे वो कॉमन एमीटर मोड में हो चाहे कॉमन बेस मोड में हो, वो संग्राहक ही होता है। लेकिन जो निवेशी होता है वो चेंज हो जाता है। कॉमन एमीटर मोड में निवेश हम बेस के थ्रू, आधार के थ्रू करते थे, लेकिन कॉमन बेस मोड में निवेशी सिग्नल एमीटर के थ्रू किया जाता है। तो जहाँ बेस लिखा करते थे बस वहाँ पर एमीटर आ जाएगा, मतलब आईबी के जगह आईई आ जाएगा, वीईबी के जगह पर वीबीई आ जाएगा। इस प्रकार यहाँ पर बस जो निवेशी है वो पोर्शन चेंज हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पर यदि धारा लाभ देखें, धारा लाभ भी दो प्रकार के होंगे, एसी धारा लाभ और डीसी धारा लाभ। यहाँ पर धारा लाभ को हम दर्शाते हैं अल्फा से। एसी धारा लाभ यानी कि अल्फा एसी बराबर हो जाएगा निर्गत धारा में परिवर्तन और निवेशी धारा में परिवर्तन के अनुपात, कब? जब वी सी बी यानी कि निर्गत वोल्टेज नियत हो, तो हम लिखेंगे delta I C upon delta I E कब, जब वी सी बी का मान नियत हो। और अल्फा डी सी का मान होगा निर्गत धारा अपॉन निवेशी धारा का अनुपात कब, जब निर्गत वोल्टेज नियत हो, यानी कि आई सी अपॉन आई ई कब, जब वी सी बी नियत हो। अब हम इस धारा लाभ को दोनों ही विधाओं में देखेंगे, मतलब अल्फा और बीटा में संबंध निकालेंगे। उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में धारा लाभ बीटा बराबर होता है delta I C upon delta I B जब वी सी ई नियत हो। उभयनिष्ठ आधार विधा में धारा लाभ अल्फा बराबर होता है delta I C upon delta I E जब वी सी बी नियत हो। अब इन दोनों में संबंध स्थापित करने के लिए हम किरचॉफ के नियम को लेंगे, क्योंकि दोनों में ही किरचॉफ के नियम के अनुसार सेम इक्वेशन बन रहा है धारा के लिए, और वो इक्वेशन होता है आई ई बराबर आई बी प्लस आई सी। तो हम इक्वेशन लेंगे आई ई बराबर आई बी प्लस आई सी। अगर एक भी धारा में परिवर्तन होता है तो तीनों धारा में परिवर्तन हो जाती है, यानी कि हम लिखेंगे डेल्टा आई ई बराबर delta I C plus delta I B. यदि समीकरण को मैं डेल्टा आई सी से भाग दूं तो ये बन जाएगा delta I E upon delta I C equal to delta I C upon delta I C plus delta I B upon delta I C. अब इस समीकरण को देखें तो अल्फा का मान होता है delta I C upon delta I E, पर यहाँ उल्टा है तो हम यहाँ लिखेंगे one upon alpha equal to one plus, यहाँ भी उल्टा है, ये भी कॉमन एमीटर मोड में धारा लाभ का उल्टा समीकरण दिख रहा है, तो हम यहाँ पर भी लिखेंगे वन अपॉन बीटा और फॉर्मूला बन जाएगा one upon alpha equal to, दोनों का एलसीएम लेंगे, ये होगा बीटा बीटा प्लस वन, तो अल्फा बराबर हो जाएगा beta upon one plus beta. ये संबंध है अल्फा और बीटा में। अब इस समीकरण को थोड़ा सा और मॉडिफाई कर दूं, मतलब बीटा के मान निकालूं अल्फा के रूप में, तो मैं इस समीकरण में क्रॉस मल्टीप्लाई कर देती हूँ, तो ये हो जाएगा alpha into one plus beta equal to beta, और ये हो जाएगा alpha equal alpha plus alpha beta equal to beta, और alpha equal to beta minus alpha beta. यहाँ पे बीटा कॉमन है तो हम लिख सकते हैं वन माइनस अल्फा।
इस प्रकार बीटा का मान बनता है alpha upon one minus alpha. ये दोनों ही समीकरण हमको याद होने चाहिए क्योंकि इसके आधार पर न्यूमेरिकल क्वेश्चन हमको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अब इस क्वेश्चन, अब इस फॉर्मूले तक पहुँचने का हमारा क्या मकसद था? मैंने कॉमन एमीटर विधा में और कॉमन आधार विधा में धारा लाभ को कंपेयर किया और कंपेयर करने से हमको ये प्राप्त हो रहा है कि बीटा का मान अल्फा के मान से अधिक होता है, यानी कि कॉमन एमीटर मोड में धारा लाभ का मान कॉमन बेस मोड में धारा लाभ के मान से अधिक होता है। और इसी कारण जितने भी लाभ कॉमन एमीटर मोड के हैं, चाहे वो प्रतिरोध लाभ हो, चाहे वोल्टेज लाभ हो, चाहे शक्ति लाभ हो, वो कॉमन आधार मोड की तुलना में, उभयनिष्ठ आधार मोड की तुलना में अधिक होंगे। इसलिए कॉमन एमीटर मोड या कॉमन बेस मोड दोनों में यदि ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया जाता है एज एन एम्पलीफायर, तो कौन सी विधा श्रेष्ठ होगी? दोनों में लाभ जिसमें अधिक होगा वही विधा श्रेष्ठ होगी। यानी कि कॉमन एमीटर और कॉमन बेस मोड में कॉमन एमीटर मोड ट्रांजिस्टर के एम्पलीफायर के रूप में काम करने के लिए सबसे श्रेष्ठ मोड है। और यही कारण है कि इस पाठ्यक्रम में हमने कॉमन एमीटर मोड में ज़्यादा फोकस किया है। बच्चों, जब एक छोटा सा बच्चा रोता है तो उसकी माँ उसको कैसे चुप कराती है? उसको गोद में उठाकर धीरे-धीरे हिलाने लगती है या फिर उसको उठाकर झूले में डाल देती है और उसको झुलाने लगती है। ये झूला तो आप सभी ने देखा होगा। जब बच्चे को झूले में डाल देते हैं तो बड़ा एंजॉय करता है और चुप हो जाता है। अगर उस झूले का आयाम धीरे-धीरे कम हो जाता है, क्योंकि जब झूला को झुलाते हैं तो पहले तो तेज़ी से झूलता है, फिर धीरे-धीरे क्या होता है, उसका आयाम कम होने लगता है। उस कंडीशन में बच्चा फिर रोना चालू कर देता है। फिर मम्मी क्या करती है, उस झूले को धक्का लगाती है या रस्सी की सहायता से खींचती है, तो फिर झूला वापस उसी आयाम से झूलने लगता है और बच्चा एंजॉय करता है। उसी प्रकार किसी इलेक्ट्रॉनिक परिपथ को चलाने के लिए भी निश्चित आवृत्ति के सिग्नल की आवश्यकता होती है जिसका आयाम कम ना हो। नहीं तो अगर आयाम कम होते जाएगा तो उपकरण धीरे-धीरे काम करना बंद कर देगा। और इस प्रकार एक निश्चित आवृत्ति और आयाम के दोलन उत्पन्न करने वाले उपकरण को हम जानते हैं दोलित्र के नाम से।
लेकिन झूला और दोलित्र में क्या फ़र्क होता है? यदि हम झूले को देखें, आपने भी गार्डन में देखा होगा झूला और एंजॉय भी किया होगा। जब आपका दोस्त आपके साथ जाता है, आप झूले में आराम से बैठ जाते हैं और उसको बोलते हैं पीछे से धक्का लगा। शुरुआत में जब वो धक्का लगा देता है तो झूला बड़ी तेज़ी से झूलता है और वो धक्का लगाना बंद कर देता है तो झूला धीरे धीरे रुकने लगता है। उससे मैं बोलते हैं फिर से धक्का लगाओ। तो आ, एक तरीके से ये होता है कि झूले में बाह्य ऊर्जा की ज़रूरत पड़ती है यदि हम इसको एंजॉय करना चाहते हैं, या फिर हम क्या करते हैं, अपने पैरों की सहायता से खुद ही झूले को धक्का लगा लेते हैं यदि हम अकेले हों। तो दोलित्र भी एक ऐसा परिपथ है जिसमें कि आयाम को बाह्य ऊर्जा के सहायता से नियत नहीं रखा जाता, बल्कि उसके अंदर खुद ही बैटरी के द्वारा ऊर्जा लेकर उस आयाम को नियत रख दिया जाता है। जैसे कि आपने पेंडुलम वाली घड़ी देखी होगी। पेंडुलम वाली घड़ी हम देखते हैं एक निश्चित बिंदु के दोनों ओर दोलन करती हुई रहती है, पर क्या उसको हम हिलाते रहते हैं जा जा के? नहीं हिलाते हैं ना। उसमें एक बैटरी लगी होती है जिसकी सहायता से वो विद्युत ऊर्जा लेता है और पेंडुलम अपने आप वही नियत आयाम में दोलन करता है। उसकी आवृत्ति भी नियत रहती है, उसका आयाम भी नियत रहता है। तो आज हम ऐसे ही परिपथ का अध्ययन करेंगे जिसको हम कहते हैं दोलित्र। तो एक बात तो क्लियर है, दोलित्र का काम क्या है? ये एक निश्चित आवृत्ति और आयाम का सिग्नल देता रहेगा बिना किसी बाह्य ऊर्जा के। वो ऊर्जा वो खुद के अंदर लगी हुई बैटरी से प्राप्त करेगा। बैटरी से ऊर्जा प्राप्त कर रहा है, बैटरी कैसा स्रोत है? वो एक डीसी स्रोत है, मतलब उसमें से डीसी सिग्नल मिलेगा। और आयाम या आवृत्ति बोल रही हूँ, इसका मतलब कैसा सिग्नल मिल रहा है? एक प्रत्यावर्ती सिग्नल प्राप्त हो रहा है। तो दूसरे शब्दों में हम ये कहें कि दोलित्र एक ऐसा उपकरण है जो डीसी सिग्नल को एसी सिग्नल में कन्वर्ट करता है। अब ये काम कैसे करता है? वास्तव में जो आउटपुट मिल रहा है उसमें से थोड़ा सा हम आउटपुट ले लेते हैं और उसको हम इनपुट के अंदर डाल देते हैं, मतलब एक फीडबैक का काम करता है। जैसे मैंने उदाहरण के लिए बताया, आप अपने पैरों की सहायता से धक्का मारते हैं तो फीडबैक कहाँ से लेते हैं? आप ऊंचाई पर जा रहे हैं, नीचे आ रहे हैं, तो आप अपनी ही ऊर्जा को उस झूले को पुश करने के लिए लगाते हैं और झूला झूलने लगता है। सेम ऐसे ही इसमें जो आउटपुट मिलेगा सिग्नल, उसी को हम थोड़ा सा लेकर इनपुट में डाल देते हैं ताकि वो अपने आप लगातार काम करता रहे, उसे किसी बाह्य ऊर्जा की ज़रूरत ना हो।
अब इसका कंस्ट्रक्शन कैसा होता है? वैसे तो दोलित्र दो प्रकार के सर्किटों से मिलके बनाया जाता है, उसमें एलसी भी होता है या फिर एलआर भी होता है, मतलब प्रेरक कुंडली और प्रतिरोध भी हो सकते हैं और प्रेरक कुंडली और संधारित्र भी हो सकते हैं। यहाँ पर हम ऐसे दोलित्र का कंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे जिसमें प्रेरक कुंडली और संधारित्र दोनों मिलकर एक टैंक परिपथ के रूप में कार्य कर रहे हों, पर यहाँ पर जो संधारित्र यूज करेंगे वो परिवर्ती धारिता का संधारित्र होगा। इसका परिपथ कुछ इस प्रकार दिखेगा। यहाँ पर हमने एक ट्रांजिस्टर लिया है, ये ट्रांजिस्टर एनपीएन है और ये कौन सी विधा में काम कर रहा है? कॉमन एमीटर विधा में। हमने यहाँ पर दो बैटरियाँ लगाई हैं, इसमें से एक बैटरी उत्सर्जक और आधार वाली संधि को बायसिंग काम कर रही है, वो भी फॉरवर्ड, और दूसरी वाली बैटरी संग्राहक वाली संधि को बायसिंग कर रही है, वो भी रिवर्स। अब यहाँ पर एक लगी हुई कुंजी, यहाँ पर एक एलसी परिपथ यानी कि एक टैंक परिपथ जिसको C1 और L1 से दर्शाया गया है। ये जो L1 है इसकी कुंडली हम देखें और ये L2 है, ये दोनों ही कुंडली एक ही क्रोट पर बनाई जाती है और ये दोनों मिलकर L1 और L2 transformer की प्राथमिक कुंडली तथा द्वितीय कुंडली की तरह काम करते हैं। और यहाँ पर जो तीसरी कुंडली है L3, ये इससे अलग है और ये केवल आउटपुट लेने के काम आती है। अब ये परिपथ कैसे काम करता है इसको समझने के लिए हम पहले के ब्लॉक आरेख देख लेते हैं, जिसमें ये उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में काम करने वाला ट्रांजिस्टर एज एन एम्पलीफायर ये आउटपुट देता है और इस आउटपुट को ही हम फीडबैक के रूप में वापस इस ट्रांजिस्टर तक पहुंचाते हैं, क्योंकि धीरे-धीरे इससे प्राप्त होने वाला सिग्नल गिरने लगता है और ये एम्पलीफायर है तो जो भी हम इनपुट दे रहे हैं पहले तो वो मान प्रवर्धक होके मिलेगा, मतलब एम्पलीफाई होके मिलेगा, जितना हम दे रहे हैं उससे ज़्यादा एम्पलीफाई होकर मिलेगा। इसलिए हम इसका थोड़ा सा पोर्शन ले लेते हैं ताकि इनपुट जितना दिया है उसके मान के बराबर ये हो जाए, और बाकी पोर्शन हम इसमें फीडबैक के रूप में ले लेते हैं जो वापस इनपुट में सप्लाई कर देते हैं। तो इस प्रकार जो आउटपुट का सिग्नल रहता है वो नियत बना रहता है, मतलब वो एम्पलीफाई तो हो रहा है लेकिन उसका छोटा सा पोर्शन हमने लिया ताकि उसके मान को हम वापस नियत रख सकें और उसको इनपुट में हम डाल देते हैं। पर इसको हम जब सर्किट में देखें तो ये किस प्रकार काम करेगा। जैसे ही हम कुंजी की को दबाते हैं तो यहाँ पर संग्राहक धारा प्रवाहित होने लगती है। अब संग्राहक धारा का मान एकाएक अधिकतम तो नहीं हो जाता, ये धीरे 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 बढ़ने लगता है। जब संग्राहक धारा का मान धीरे से बढ़ने लगता है उस कंडीशन में यहाँ पर जो एल वन से जुड़े हुए फ्लक्स में परिवर्तन होगा, क्योंकि धारा के मान में परिवर्तन होगा तो फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा।
इस L1 कुंडली के फ्लक्स में परिवर्तन होगा तो यही फ्लक्स L2 से भी जुड़ा हुआ है। तो हम कह सकते हैं कि इस L2 कुंडली में प्रेरित विवा बल उत्पन्न होता है, जो कि अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है। और यही प्रेरित विद्युत वाहक बल जो कि इस परिपथ में दिया जा रहा है, इस एमीटर में बेस में दिया जा रहा है, वो फीडबैक के रूप में इस परिपथ में प्राप्त होगा। और ये प्रेरित विद्युत वाहक बल इस अग्र बायस का सपोर्ट करेगा, इसका सहयोग करेगा। और जब अग्र बायस का सपोर्ट करेगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर अन्योन्य प्रेरण की प्रक्रिया जब होती है तो विपरीत होती है। अगर यहाँ धनात्मक अर्धचक्र होगा तो यहाँ पर हमको क्या प्राप्त होगा? ऋणात्मक अर्धचक्र। और वैसे ही एम्पलीफायर में भी हम देखें तो एम्पलीफायर जब कॉमन एमीटर मोड में काम करता है तो उसमें निवेशी और निर्गत सिग्नल के बीच में 180 डिग्री का कला अंतर होता है। तो यहाँ पर भी निर्गत और निवेशी के बीच में आ, उल्टा ही सिग्नल प्राप्त होगा। अगर निवेशी में धनात्मक दे रहे होंगे तो निर्गत में ऋणात्मक होगा। यदि हम इसके एमीटर में धनात्मक अर्धचक्र देते हैं, ये धनात्मक अर्धचक्र इस एम्पलीफायर के थ्रू एम्पलीफाई होगा, लेकिन 180 डिग्री का कला अंतर आने के कारण जो आउटपुट में यानी संग्राहक में अर्धचक्र प्राप्त होगा वो ऋणात्मक होगा। ये ऋणात्मक अर्धचक्र किससे जुड़ा हुआ है? इस L1 कुंडली से जुड़ा हुआ है और इस L1 कुंडली में फ्लक्स में परिवर्तन होगा, जिसके कारण इस L2 कुंडली में वापस कौन सा अर्धचक्र उत्पन्न हो जाएगा? धनात्मक अर्धचक्र उत्पन्न होगा और यही फीडबैक के रूप में यहाँ एमीटर में प्राप्त होगा और ये काम करने लगेगा। सेम वैसे अगर यहाँ ऋणात्मक होगा तो इस L2 में भी ऋणात्मक अर्धचक्र प्राप्त होगा और ये इसको फीडबैक के रूप में देगा। मतलब जब झूला एक साइड आता है, जब उसको धक्का मारने की आवश्यकता होती है तभी तो हम धक्का मारते हैं, उसको अगर खींच के रख लेंगे हम तो वो काम नहीं करेगा। सेम ऐसे जब यहाँ पे धनात्मक अर्धचक्र की आवश्यकता होगी तो फीडबैक भी धनात्मक मिलना चाहिए, जब यहाँ पे ऋणात्मक अर्धचक्र होगा तो फीडबैक भी ऋणात्मक होना चाहिए, तभी ये दोलित्र प्रॉपरली काम करेगा। अब यहाँ पर जो प्रेरित विवा बल L2 में उत्पन्न हुआ है वो इस बैटरी के फॉरवर्ड बायस का सहयोग करेगा और जब फॉरवर्ड बायस का सहयोग करे तो उत्सर्जक धारा IE का मान बढ़ने लगेगा, जिसके करस्पॉन्डिंग संग्राहक धारा IC का मान भी बढ़ने लगेगा। अब ये दोनों धाराएं बढ़ती जा रही हैं।
अब ट्रांजिस्टर संतृप्त अवस्था में पहुंच जाएगा। ट्रांजिस्टर संतृप्त अवस्था में पहुंच जाएगा, इसका मतलब निवेशी इनपुट देने पर भी आउटपुट में कोई परिवर्तन नहीं होगा। मतलब यहाँ पर आई धारा और आईसी धारा में वृद्धि जो है वो रुक जाएगी, यहाँ पे नियत हो जाएगी। जब यहाँ पर धारा का मान नियत हो जाएगा, उस कंडीशन में फ्लक्स में परिवर्तन L1 में वो भी रुक जाएगा। L1 flux में परिवर्तन रुक जाएगा तो यहाँ पे प्रेरित विभव बल भी शून्य हो जाएगा। मतलब यहाँ पर एमीटर में कोई भी फीडबैक प्राप्त नहीं होगा, फीडबैक भी ज़ीरो हो गया। उस कंडीशन में क्या होगा? उस कंडीशन में आईई का मान धीरे-धीरे गिरने लगेगा और आईसी का मान भी धीरे-धीरे कम होने लगेगा और इस कंडीशन में ट्रा-, ट्रांजिस्टर कट ऑफ रीजन में आ जाता है और कट ऑफ रीजन में आ जाने पर दोनों ही धाराएं रुक जाती हैं, प्रवाहित नहीं होती, ना तो आईई प्रवाहित होगी और ना ही आईसी प्रवाहित होगी और ये प्रक्रिया चलते रहेगी। मतलब ट्रांजिस्टर एक बार संतृप्त अवस्था में पहुंच जाएगा और फिर एक बार अंतक अवस्था में पहुंच जाएगा और इस प्रकार यहाँ पर जो टैंक सर्किट है उसमें एक निश्चित आवृत्ति के दोलन प्राप्त होंगे और ये आवृत्ति होगी न्यू बराबर one upon two pi L C, मतलब ये एल और सी पर निर्भर करती होगी। इसलिए एल और सी के निश्चित मान के लिए इस परिपथ में निश्चित आवृत्ति, निश्चित आयाम की प्राप्त होती रहेगी। इस प्रकार के दोलित्र का उपयोग हम, अ, बहुत सारे, अ, उपकरणों में करते हैं। वैसे ये दोलित्र दो प्रकार का सिग्नल दे सकता है। ये प्रत्यावर्ती सिग्नल तो देता है, पर प्रत्यावर्ती सिग्नल दो प्रकार से हो सकता है। एक, अ, साइनोसॉइडल, मतलब जो साइन कर्व के रूप में होता है, और दूसरा नॉन साइनोसॉइडल, मतलब ये या तो स्क्वायर वेव के रूप में होता है या तो, अ, ट्रायंगुलर वेव के रूप में होता है। इन दोनों ही वेव का उपयोग अलग-अलग जगह पे किया जाता है। डिजिटल सर्किट जैसे कंप्यूटर, लैपटॉप हुए, वो केवल ज़ीरो और वन को समझते हैं, यानी कि हाई और लो, यही सिग्नल पे काम करते हैं। तो उस समय कौन सी वेव की आवश्यकता होती है? स्क्वायर वेव की, जो इसका आयाम भी चेंज ना हो और जिसकी आवृत्ति भी चेंज ना हो। लेकिन जब हम, अ, रेडियो तरंगों का प्रसारण करते हैं तो उनकी आवृत्ति बहुत ही कम होने के कारण और धीरे-धीरे क्या होता है, उसमें डैम्पिंग भी होती है, उसके आयाम भी धीरे-धीरे घटने लगते हैं। तो जब किसी भी रेडियो वेव को दूर तक पहुंचाना हो, ट्रांसमिट करना हो, तो हम क्या करते हैं, उसमें एक कैरियर वेव को मिक्स कर देते हैं। इस कैरियर वेव की आवृत्ति और आयाम निश्चित रहते हैं, इसकी आवृत्ति बहुत अधिक रहती है और ये रेडियो वेव के साथ मिक्स होने पर रेडियो वेव को ले जा, ले जाने का काम करती है।
इस निश्चित आवृत्ति आयाम के कैरियर वेव को इसी ऑसिलेटर के ज़रिए ही उत्पन्न किया जाता है। वैसे इस ऑसिलेटर का उपयोग रेडियो तरंगों को जनरेट करने के लिए भी किया जाता है। Radar, television, computer, laptop, electronic चीज़ें, इन सारी चीज़ों में इन दोलित्रों का उपयोग किया जाता है।